हेलो मेरे जिगर के टुकड़ों, गुड इवनिंग। एक बार फिर आपका Discovery study circle पर स्वागत है। देखो ऐसा है, मैं दो तीन दिन के बाद आया हूं, थोड़ा व्यस्त था, बिजी था, क्योंकि ऐसे ही काम है, जॉब के बाद आपको पढ़ाना होता है, थोड़ा हो जाता है। जो तुम काम करते हो वो हम भी करते हैं, थोड़ा बिजी हो जाते हैं, ठीक है। ऐसा मत मानना। अरे दो तीन लोगों के कमेंट आए हैं कि एनर्जी थोड़ा, एनर्जी का लेवल थोड़ा डाउन होता है। जानते हो क्यों? क्योंकि तुम कमेंट नहीं करते, तुम लाइक नहीं करते, तो एनर्जी कहां से आएगी? अरे पूरा दिन ऑफिस में रहते हैं, फिर शाम को तुम्हें पढ़ाने आ जाते हैं। अगर तुम एनर्जी भी लाना चाहते हो हमारे अंदर तो थोड़ा कमेंट तो करा करो यार, ऐसा थोड़ा ही है, कमेंट किया करो थोड़ा बहुत, है? ऐसा कैसे चलेगा बताओ? आज हम तुम्हें एडजेक्टिव के बारे में बताएंगे। किसके बारे में? एडजेक्टिव के बारे में। मैं तुम्हें नाउन प्रोनाउन के बारे में बता चुका हूं, अब एडजेक्टिव के बारे में सुनिए। देखो साहब, आपने एक ऐड देखा होगा, कौन सा ऐड है वो? स्वैग। सुना? हर घूंट में स्वैग है। क्या स्वैग है? स्वैग का मतलब क्या होता है जानते हो आप? जानते हो स्वैग का मतलब वो क्या होता है? स्वैग का मतलब होता है स्टाइल। क्या होता है दोस्तों? स्टाइल। स्टाइल। स्वैग का मतलब होता है स्टाइल। What a style यार, what a style, what a swag यार। क्या स्वैग है इस लौंडे में, क्या स्वैग है इस बॉय में, क्या स्वैग यार इस लड़की में। I like it. Swag, swag होता है स्टाइल, उत्साह, मतलब इतना उत्साह कि उसे देखकर ही आप इंप्रेस हो जाए, वो स्वैग होता है। स्वैग एक सुपरलेटिव डिग्री है उत्साह की, सुपरलेटिव डिग्री स्वैग। हर घूंट में स्वैग है, मतलब हर घूंट में एक उत्साह, हर घूंट में एक क्या कहते हैं उसे, आनंद है। जितना भरोगे घूंट उतना ही मजा आएगा, वो स्वैग होता है। क्या कहेंगे कि भाई what a swag, what a swag he has या she has. क्या स्वैग है यार उसके पास, लड़का हो या लड़की, क्या स्टाइल है, I like it. ठीक है, ये स्वैग वर्ड है, स्वैग। स्वैग का मतलब क्या होता है? एक स्टाइल। समझते हो क्या स्टाइल आप लोगों का, क्या स्टाइल है बताइए? कुछ ना कुछ तो होगा ना दोस्तों। सुनिए, देखिए एडजेक्टिव के बारे में पढ़ते हैं हम। एडजेक्टिव, एडजेक्टिव वो वर्ड होता है जो नाउन प्रोनाउन के बारे में एक विशेष उसके चीज बताता है। विशेष क्या है कि adjective is a word that tells you about noun और प्रोनाउन, और उसके ये पार्ट्स होते हैं। ध्यान देना बच्चों, ध्यान देना दोस्तों, ध्यान देना देवी देवताओं। क्या है कि डिस्क्रिप्टिव एडजेक्टिव पहले नंबर का होगा डिस्क्रिप्टिव एडजेक्टिव। इसका मतलब एडजेक्टिव ऑफ क्वालिटी होता है, क्वालिटी ऑफ एडजेक्टिव। एडजेक्ट जिस सेंटेंस में आपको नाउन की कोई क्वालिटी बताई जाती है, कोई भी quality, bad, long, short, intelligent, बुद्धिमान या नहीं बुद्धिमान, मतलब कोई भी क्वालिटी उसकी बताई जाती है, ब्लैक या कह लीजिए कोई भी ब्लैक, व्हाइट, रेड, कोई भी क्वालिटी अगर बताई जाती है तो वो एडजेक्टिव ऑफ क्वालिटी है। जैसे ये कहेंगे हम my friend, my friend is an intelligent, is an intelligent, my friend is an intelligent, intelligent boy या पर्सन। ये जो इंटेलिजेंट वर्ड है, ये इंटेलिजेंट वर्ड है, ये क्वालिटी है दोस्तों। ये क्या क्वालिटी है? ये एडजेक्टिव ऑफ क्वालिटी है या डिस्क्रिप्टिव ऑफ एडजेक्टिव है। तो कोई भी मान लीजिए हम ये कह दें कि this flower is very red, this flower is very red, ये क्वालिटी है। क्या फ्लावर की क्या क्वालिटी है? फ्लावर की क्वालिटी रेड है, तो यहां ये क्या होगा? एडजेक्टिव ऑफ क्वालिटी होगा। समझ गए? Next, numerical adjective. Numerical adjective क्या होता है? One two three, numerical number, जो नंबर होगा वो न्यूमेरिकल एडजेक्टिव होगा। जैसे one two three first second third, one two three first second third. मान लीजिए कहे हम, ये कहे हम the first chapter, the fifth chapter, the second chapter, कोई भी कह लीजिए, the second chapter of this book, of this book is very interesting, very interesting. तो यहां ये जो है ये क्या है, ये आपका न्यूमेरिकल एडजेक्टिव है। और इंटरेस्टिंग क्या है, इंटरेस्टिंग ये है कि आपका क्या, क्या, क्या चीज है, क्वालिटी है। समझ में आता कि यहां आगे चलिए साहब, क्वांटिटिव एडजेक्टिव। क्वांटिटिव एडजेक्टिव कौन सा होगा? क्वांटिटिव एडजेक्टिव होगा लिटिल, फ्यू, मच, मैनी। क्या होगा क्वांटिटिव? कि जहां से हमें क्वांटिटी का पता चले। मच का मतलब होता है अधिक, फ्यू का मतलब होता है कम, लिटिल का मतलब होता है कम। ये काउंटिंग के लिए यूज होता है और ये अनकाउंटिंग के लिए यूज होता है। समझ गए? जैसे he give me, he gave me a little money, a little money, या I have a few friends, I have a few friends. तो क्या है ये, ये क्या है, ये आपका क्वांटिटिव एडजेक्टिव है, एडजेक्टिव ऑफ क्वांटिटी है। समझ रहे, समझ रहे हैं? ये क्या होगा, ये क्वालिटी बताता है, क्वालिटी। ये क्या बताता है, ये न्यूमेरिकल है, one two three, first second third, ये न्यूमेरिकल हो गया। और ये जो हम तीसरे नंबर पर चलते हैं क्वांटिटी में, ये बताता है, जैसे कहा he gave me little money और ही I have a few friends. तो ये जो है, ये जो है, ये आपकी क्वांटिटिव एडजेक्टिव है, क्वांटिटिव एडजेक्टिव है। चलिए साहब आगे चलिए। ये कहता है demonstrative adjective, demonstrative adjective, demonstrative adjective. और मैंने इससे, इससे पहली क्लास में आपको पढ़ा था कि डिमॉन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव होता है और डिमॉन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन होता है। डिमॉन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव और डिमॉन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन दोनों यही होते हैं, फिर अंतर क्या है? कभी तो ये डिमॉन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव होता, हो जाते हैं, कभी ये डिमॉन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन हो जाते हैं। क्यों? क्या ये जादू है इनके अंदर? नहीं दोस्तों, जादू नहीं है। जब इनके साथ साथ नाउन का यूज होगा, जब इनके साथ साथ नाउन का यूज होगा तो वो एडजेक्टिव होंगे, और जब इनके साथ में नाउन का यूज नहीं होगा तब ये एडजेक्टिव नहीं, ये प्रोनाउन होंगे। जैसे मान लीजिए मैं आपको एक सेंटेंस लिख देता हूं, ध्यान से देखना, that boy, ये लिख दिया, और मैंने लिखा I know, देखो ये लिखा that boy, ये इसके साथ साथ आया है तो ये एडजेक्टिव है, एडजेक्टिव, समझ गए। और अगर हमने ये लिख दिया that is a boy, that boy is my friend, अंतर देखो भाई, अंतर देखना, ध्यान समझना। ये डिमॉन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव है और ये डिमॉन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन है। क्या अंतर है? इसके बाद तो तुरंत वर्ब आई है और इसके बाद तुरंत क्या आया है? इसके बाद तुरंत नाउन आया है। ध्यान रखना, इन वर्ड्स के बाद में जब नाउन आता है तो वो डिमॉन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव बन जाता है, और जब इन वर्ड के बाद तुरंत वर्ब आती है तो वो डिमॉन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन बन जाता है। समझ गए दोस्तों? समझ गए? देखो एक बात सुनो मेरी, वीडियो देखो, टाइम तो तुम लगाते ही हो, लाइक कर दिया करो यार, थोड़ा सा लाइक कर दिया करो, एक कमेंट कर दिया करो, ताकि मैं शाम को जब ऑफिस से आऊं और आपको पढ़ाने लग जाऊं तो थोड़ा अच्छा लगे। बाकी आपकी मर्जी है, आप करो नहीं करो, लेकिन थोड़ा सा जब मेरे, मेरे से आप अपेक्षाएं करते हो तो मुझे भी थोड़ा सा, थोड़ा सा समझ रहे ना, थोड़ा सा उत्साहित कर दिया करो, ठीक है। फिर मैं आपको, मैं बता रहा हूं आपको इंग्लिश के साथ साथ, इसके साथ साथ ग्रामर के साथ साथ मैं आपको थोड़ा स्पीकिंग का कोर्स भी कराऊंगा। उसमें थोड़ा बताऊंगा कि कैसे आप अपने, अ, रोजमर्रा के जीवन में अपनी लैंग्वेज को सुधार सकते हो, कैसे आप इंग्लिश का उसमें यूज कर सकते हो, राइट। तो थोड़ा थोड़ा सा उत्साह करते रहना, ठीक है, कमेंट करते रहना। चलिए साहब, क्या है कि that boy demonstrative pronoun लिखना चाहते हो तो लिख लीजिए। जब, अ, इन डिमॉन्स्ट्रेटिव वर्ड के साथ में नाउन का प्रयोग होता है तो वहां एडजेक्टिव कहलाता है, और जब इनके साथ, इनके तुरंत बाद वर्ब का यूज होता है तब वो डिमॉन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन कहलाता है। क्या कहोगे अगर कहना है आपको डिमॉन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन, डिमॉन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन, जब डिमॉन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन कहोगे तो कहोगे कि भाई ये जितने वर्ड हैं, दिस है, दैट है, दीज है और दोज है, इनके तुरंत बाद आपको वर्ब मिलेगी। क्या मिलेगी? वर्ब मिलेगी। और अगर आपको इसे डिमॉन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव कहना चाहते हैं तो इन सभी के बाद में वो, अ, नाउन मिलेगा। समझ गए दोस्तों? Got it? सुनिए, डिमॉन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन नाउन के साथ यूज होता है, सॉरी डिमॉन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन नाउन, वर्ब के साथ यूज होता है और डिमॉन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव नाउन के साथ यूज होता है। समझ गए? चलिए साहब आगे चलिए। इंटरोगेटिव प्रोनाउन, इंटरोगेटिव एडजेक्टिव और इंटरोगेटिव प्रोनाउन। ये देखो इसमें वर्ड, ये जो वर्ड है ये इंटरोगेटिव प्रोनाउन भी होता है और इंटरोगेटिव एडजेक्टिव भी होता है। वैसे अगर इनका देखा जाए, हुज का मतलब होता है जिसका और विच का मतलब होता है कौन सा, कौन सा, वाट का मतलब होता है क्या। ठीक है सब। अगर इनके साथ ये, अगर इनके साथ तुरंत नाउन आता है तो ये एडजेक्टिव है, और अगर नाउन नहीं आता है तो ये प्रोनाउन है। जैसे मैं विच का एक एग्जांपल देता हूं आपको, विच का एक एग्जांपल ले लीजिए। सुनिए साहब, सुनिए साहब, देखो which is, which is your book, which is your book, इसके तुरंत बाद वर्ब का यूज हुआ है और यहां इंटरोगेटिव की सेंस निकलती है, मतलब क्वेश्चन पूछता है ये। ठीक है, क्वेश्चन तो उसमें पूछेगा, लेकिन क्या है यहां कह रहा है कि तुम्हारी कौन सी बुक है, तो क्या होगा इंटरोगेटिव इसके, इस वर्ड के तुरंत बाद जो वर्ब आई है तो ये इंटरोगेटिव प्रोनाउन है। कौन सा है दोस्तों? इंटरोगेटिव प्रोनाउन है। और अगर हम इसी वर्ड को ऐसे लिख दें which book, लिख लो दोस्तों अपने इसमें बुक में नोट कर लीजिए, which book do you like most, which book do you like most. देखना केवल इतना है, विच के साथ में बुक का यूज हुआ है और यहां विच के साथ में वर्ब का यूज हुआ है। जहां विच के साथ में वर्ब का यूज हुआ है तो इंटरोगेटिव प्रोनाउन है, और जहां विच के साथ में नाउन का यूज हुआ है तो इंटरोगेटिव एडजेक्टिव है। क्या है? इंटरोगेटिव एडजेक्टिव है। ये इंटरोगेटिव एडजेक्टिव है और ये इंटरोगेटिव प्रोनाउन है। समझ गए? Understand it? चलिए साहब आगे चलिए। पजेसिव एडजेक्टिव, पजेसिव एडजेक्टिव के बारे में मैंने आपको बताया था एक दिन, मैंने फर्स्ट पर्सन, सेकंड पर्सन और थर्ड पर्सन के बारे में बताया था। अगर हम यहां देखें, जैसे ये फर्स्ट पर्सन है हमारे, ये सेकंड पर्सन है, ये बाकी थर्ड पर्सन है, जैसे दे हो गया और ही हो गया और शी हो गया, ये हमारे फर्स्ट पर्सन ये है, सेकंड पर्सन ये है और थर्ड पर्सन बाकी बचे सब। इनके साथ क्या होगा, इनके साथ क्या होगा दोस्तों, इनका पता होगा तुम्हें। इनका ऑब्जेक्ट मैंने बताया था, जैसे आई का ऑब्जेक्ट मी और पजेसिव माई। ये जो पजेसिव है ये एडजेक्टिव है, इसको अपने के लिए यूज किया जाता है। जब सेंटेंस बनाओगे कि मैं अपने भाई से मिलता हूं, I met, I meet my brother, मैं अपनी किताब पढ़ता हूं, I read my book, तो जब इसके साथ में यूज होगा ये, तो ये पजेसिव एडजेक्टिव है जो अपने के लिए यूज होता है। समझ गए? जैसे मान लीजिए मैं एक सेंटेंस लिख देता हूं कि कि कौन, रेखा अपने कपड़े धोती है, रेखा अपने कपड़े धोती है। तो यहां क्या है, रेखा, और ये अपने के लिए यूज हुआ। रेखा क्या है, सी है, तो यहां लिखेंगे हम रेखा वॉशेज हर क्लोथ्स, हर, ये जो हर आया ये पजेसिव एडजेक्टिव है, पजेसिव एडजेक्टिव है। और मेरी पिछली क्लास में आप देख सकते हो, मैंने इनका पिछला सब, सब बता रखा है। आई का object me, possessive mine, possessive my, और माइन हो गया ये पजेसिव प्रोनाउन। ये प्रोनाउन है, ये क्या है, ये एडजेक्टिव है, और ये होगा आपका रिफ्लेक्सिव और इंफेटिक प्रोनाउन, क्या, my self. My self, जिसमें सेल्फ या सेल्फ लगा है वो इंफेटिक और रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन होता है। पिछली वीडियो देख सकते हो ये क्यों होता है, कैसे होता है, ठीक है। और वी का क्या होगा, वी का पजेसिव अवर होगा, यू का पजेसिव your होगा, और दे का पजेसिव there होगा। ये पजेसिव है दोस्तों, ये पजेसिव एडजेक्टिव है, समझ गए, पजेसिव एडजेक्टिव। चलिए साहब आगे चलिए। ये प्रॉपर एडजेक्टिव, प्रॉपर एडजेक्टिव क्या होते हैं? प्रॉपर एडजेक्टिव वे होते हैं जब किसी देश का नाम उसके साथ जोड़ दिया जाता है, जैसे Indian people, American people, French people, ठीक है, ये पजेसिव एडजेक्टिव होते हैं। जैसे इंडियन पीपल, ये कह लीजिए Indian people are very emotional, emotional, Indian people are very emotional. तो ये क्या है, ये जो इंडियन जुड़ा है इनके साथ में, ये प्रॉपर एडजेक्टिव है। क्या है ये? प्रॉपर एडजेक्टिव है। किसी भी देश का, किसी भी देश का नाम अगर किसी लोगों के साथ जुड़ता है तो वो वहां प्रॉपर एडजेक्टिव होता है। समझ गए? नेक्स्ट चलिए एक्सक्लेमेटरी। एक्सक्लेमेटरी वो चीज होती है जिसमें हमें अचानक से हमारे अंदर से भाव उठते हैं, अचानक से भाव उठते हैं, जैसे कितना, तो ये क्या होता है, ये एक्सक्लेमेटरी का भाव होता है, एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस होते हैं। जैसे ये एक्सक्लेमेटरी क्या, एक तो हाउ से बनते हैं, एक वाट से बनते हैं, ठीक है। वाट से और हाउ से एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस बनते हैं, समझ गए दोस्तों। वाट से और हाउ से एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस बनते हैं। जैसे what a beautiful, what a beautiful girl, what a beautiful girl, मतलब कितनी सुंदर लड़की है। तो ये जो वाट आया ये एक्सक्लेमेटरी एडजेक्टिव है, ये एक्सक्लेमेटरी एडजेक्टिव है। मैंने आपको ए एन दा का यूज बताया था जब आर्टिकल पढ़ा था, उसमें भी मैंने आपको बताया था कि वाट के साथ ए का यूज किया जाता है। तो यहाँ क्या है, ये एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस है और एक्सक्लेमेशन मार्क है। एक्सक्लेमेटरी एडजेक्टिव कौन कौन से होते हैं, क्योंकि इसने इसके बारे में कहा कितनी सुंदर, और ये क्या है, ये जो ब्यूटीफुल बताया, ये अगर इस एडजेक्टिव को बोलेंगे तो ये कौन सा एडजेक्टिव है, ये ये वाला एडजेक्टिव है, कौन सा, क्वालिटी एडजेक्टिव, समझ गए। अब आगे चलिए, distributive adjective, distribute, distributive adjective, each either neither. Each का मतलब प्रत्येक, आइदर का मतलब या, नाइदर का मतलब ना। तो ये डिस, ये क्या होता है, ये प्रोनाउन भी होते हैं, डिस्ट्रीब्यूटिव प्रोनाउन भी होते हैं और डिस्ट्रीब्यूटिव एडजेक्टिव भी होते हैं। क्या होता है, जैसे मान लीजिए कहे ईच बॉय, ईच बॉय, तो ये तो है डिस्ट्रीब्यूटिव एडजेक्टिव। और अगर हम ये कहे each of the boys, each of the boy, जब ऑफ लगाया है यहां तो ये है इंटरोगेटिव, वो सॉरी डिस्ट्रीब्यूटिव, कौन सा डिस्ट्रीब्यूटिव प्रोनाउन। ये प्रोनाउन है, ये एडजेक्टिव है, ये एडजेक्टिव है और ये प्रोनाउन है। इनका याद कर लीजिए, ये सारी ही चीज प्रोनाउन में भी आती है और एडजेक्टिव में भी आती है, ये प्रोनाउन में भी आती है और एडजेक्टिव में भी आती है। तो यहां क्या है, जब इनके साथ में ऑफ का यूज होगा तो ये हो जाएंगे प्रोनाउन, और जब इनके साथ में, अ, साथ के साथ में ऑफ का यूज नहीं होगा तो ये हो जाएंगे एडजेक्टिव। समझ गए। एक बार फिर देख लेना इस वीडियो को, क्योंकि मैंने एक, ये मिटने वाली तो चीज है नहीं, एक बार पीछे से करके फिर देख लेना, तुम्हें पता चल जाएगा। अब नेक्स्ट चलिए, अब यहां से पहचानने की कोशिश कीजिए दोस्तों, यहां से पहचानिए, ये सेंटेंस लिखे हैं आपके सामने, इसमें से पहचानने की कोशिश कीजिए कि कौन सा सेंटेंस क्या हो सकता है। आगे पीछे चलिए, जैसे इन्होंने कहा, इन्होंने कहा है क्या कहा इन्होंने? इन्होंने कहा है Sita is a clever girl. तो यहाँ जो एक क्लेवर है ना, ये क्वालिटी है दोस्तों। क्या है ये? एडजेक्टिव ऑफ क्वालिटी है, एडजेक्टिव ऑफ क्वालिटी। ठीक है। There is a little time for preparation, preparation के लिए लिटिल टाइम है। और ये जो लिटिल है ये क्या है दोस्तों? ये लिटिल हमारा क्वांटिटी है, quantity, quantity, adjective of quantity. और यह my friend, ये जो माई है ये क्या है? पजेसिव। पजेसिव बता था ना मैंने, आई के साथ माई पजेसिव, ही के साथ his possessive, सी के साथ हर पजेसिव, दे के साथ there possessive, you के साथ your possessive. तो ये पजेसिव एडजेक्टिव है। क्या है ये? पजेसिव, पजेसिव एडजेक्टिव। यहां चलिए दिस, ये देखिए दोस्तों, ये डिमॉन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव बता था ना, दिस, that, these, those, ये पजेसिव एडजेक्टिव है। और पजेसिव एडजेक्टिव क्या होगा? जब इसके साथ ये पर्सन आ गया तो ये पजेसिव एडजेक्टिव है, अगर ये नहीं आता तो ये पजेसिव प्रोनाउन है। समझ गए? तो ये पजेसिव प्रोनाउन है। और ये गुड क्या है? गुड क्वालिटी है। आगे चलिए, देखो I can use either book और पेन, ये आइदर क्या है? क्या है आइदर? डिस्ट्रीब्यूटिव। डिस्ट्रीब्यूटिव, पीछे जा सककर जाकर देख सकते हैं, ये डिस्ट्रीब्यूटिव है। ये the first, ये the first कौन सा है? ये न्यूमेरिकल एडजेक्टिव है। बता था वन टू थ्री और फर्स्ट सेकंड थर्ड, ये न्यूमेरिकल एडजेक्टिव है। और ये व्हाट क्या है? What time, ये इंटरोगेटिव है, इंटरोगेटिव एडजेक्टिव है। और यहां देखिए ये what a, what a, और यहां exclamation mark, what a great performance, what a great performance. तो ये क्या है? ये आपकी एक्सक्लेमेटरी है, एक्सक्लेमेटरी। समझ गए? एडजेक्टिव का पता चलेगा। अब मैं समझता हूं, ये मानता हूं कि अगर आपको इंग्लिश सीखनी है तो मेरे विचार से आपको सबसे पहले सीखना चाहिए काल के बारे में, टेंस के बारे में। टेंस को सीखना चाहिए। मैंने आपको तीन पढ़ा दिए हैं, ये नाउन, प्रोनाउन और एडजेक्टिव तीन पढ़ा दिए हैं। यहां से आगे जो हमारे पास बचे हैं verb, adverb, preposition, conjunction, interjection जो बचे हैं, वे मैं आपको इसके बाद पढ़ाऊंगा। इससे पहले मैं आपके टेंस क्लियर करवा देता हूं।
टेंस और इसके साथ साथ जो जरूरी चीजें हैं, जो एसेंशियल चीजें हैं, वे पूरी करा देता हूँ। यहाँ से फिर आपकी समझ में आने लगेंगे, ये सेंटेंस पढ़ने लगोगे, ये जो आपके बुक्स है वो पढ़ने लगोगे, जो आप समझने लगोगे, पेपर न्यूज़पेपर ये समझने लगोगे। थोड़ा इस टेंस के बारे में बताएँगे इसके बाद में। ये तीन क्लासेज हमारी हो गई है, हमने नाउन प्रोनाउन एडजेक्टिव पढ़ा दिए हैं। इसके बाद हम तुम्हें टेंस पढ़ाएँगे और थोड़ा सिंटेक्स बताएँगे, फिर उसके बाद में ये चीजें आपके इजीली समझ में आ जाएगी। अंडरस्टैंड दोस्तों? और आप अगर ये समझ में आया है आपके, मेरे साथ बने रहोगे तो मैं वादा करता हूँ आपसे, I promise you that you will crack any exam in English. Hundred percent कर जाओगे, कर जाओगे हंड्रेड परसेंट। थोड़ा संयम बना के रखे, पेशेंस बना, जहाँ इतने दिन पेशेंस बनाया है आपने, टेंथ कर ली होगी, ट्वेल्थ कर ली होगी, BA, BSc, graduation, post graduation ये कर ली होगी, इतना पेशेंस बनाया है तो तीन महीने का पेशेंस और बना लीजिए। मेरे साथ जुड़े रहिए और इस वीडियो को थोड़ा लाइक शेयर करते रहिए। जब कमेंट आते हैं तो थोड़ा उत्साह सा मिल जाता है कि चलो भाई एक वीडियो और बनाते हैं उनके लिए। नहीं आते तो चलो कल, आज नहीं तो कल बना लेंगे, कल नहीं तो परसों बना लेंगे। तो दोस्तों थोड़ा सा शेयर भी करिए, थोड़ा सब्सक्राइब बढ़ाइए। तो मैं इतना ही कहना चाहता हूं आपको, धन्यवाद। फिर आता हूं मैं आपसे एक ब्रेक के बाद। नमस्कार।